Sitaram ji hello everyone and welcome back to enjoy bagwani. और देखिए, आज की वीडियो की शुरुआत करते हैं हम सुंदर सुंदर हॉली हॉक के फ्लावर्स के साथ। और ये देखिए कितना सुंदर हॉली हॉक है और उसमें जो है ना ऊपर तक जो है ना कलियाँ भरी हुई हैं। तो आज की वीडियो में ना ज़्यादा लेट नहीं करते हैं और सीधे से काम पे आते हैं, टॉपिक पे आते हैं। आज की वीडियो में हम कुछ ऐसे ही फ्लावर्स की बात करने वाले हैं जो आप अभी लगा देंगे, January में लगा देंगे या फिर आपको दिसंबर में लगा देंगे। और ये जो फ्लावर्स है ना, ये अप्रैल मई जून तक जो है ना बहुत अच्छी फ्लावरिंग करते रहते हैं। और ये जो फूल है ना, इनके सीड को आप ना, जैसे कि ये फ्लावरिंग हो जाएगी उसी में ना इधर ही सीड पॉट तैयार होंगे और सीड पॉट से इसके बहुत सारे आप जो है ना छोटे छोटे पौधे तैयार कर सकते हैं। और फिर बार बार आपको nursery में जाने की ज़रूरत नहीं है और गर्मियों तक ना ये आपके गार्डन में बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग करते रहेंगे। फ्रेंड्स, तो उसी में सबसे पहला प्लांट है ये हॉली हॉक का प्लांट और ये आपको नर्सरीज में बहुत ही आसानी से ट्वेंटी थर्टी रुपीज़ के बीच में मिल जाएगी। और ये जो फ्लावर है ना, एक बार आप लेके आ जाएंगे तो उसके खुद ब खुद जो है ना सीड तैयार होते हैं, सीड पॉट, और उसी में से आप सीड उसमें से ले लीजिए और उन सीड से ना बहुत सारे आपके पौधे तैयार हो जाएंगे। तो ये जो प्लांट है ये पूरा गर्मियों तक चलता है, बहुत आसानी से लगने वाला प्लांट है। और ये छोटे-छोटे गमलों में छोटे-छोटे ग्रो बैग जो है ना, देखिए जैसे कि ये मेरा करी प्लांट है उसमें जो है ना लगा हुआ है। और देखिए कितने सारे जो है ना कलियाँ इसमें बनी हुई हैं, बहुत सुंदर सुंदर कलर्स में आता है ये। और ये जो मेरे पास है ये जो है ना मैजेंटा कलर्स में खिला हुआ है और बहुत सुंदर जो है ना इसकी फ्लावरिंग होती है, बहुत हार्डी प्लांट है ये। इसको ज़्यादा आपको केयर करने की ज़रूरत नहीं है, आप इसको बस सनलाइट दीजिए। तो पहला प्लांट है ये जो कि आपके पूरे गर्मियों तक साथ निभाता है, बहुत आस, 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 आसानी से लग जाता है और जो है ना ये पूरा आपका गर्मियों तक साथ निभाता है। और फिर नेक्स्ट प्लांट है फ्रेंड्स, वो है फ्रेंड नेक्स्ट प्लांट है वो ये है कैलेंचो। कैलेंचो भी अभी जो है ना आपकी जितने भी कैलेंचो है, जैसे कि ये देखिए डार्क पिंक वाला है और इसकी जो है ना अब कलियाँ जो है ना अब बनना चालू हो गई है। ये डार्क पिंक मेरे पास नहीं था और ऑरेंज नहीं था तो मैं डार्क पिंक और ऑरेंज लेके आई और येलो और रेड मेरे पास था और ये बहुत सुंदर सुंदर कलर्स में आता है। और ये जो है ना आपका एक बार परमानेंट flowering plant है, या आपके घर में प्लांट आ गया तो ये आप सालों साल इसको आप बचा के रख सकते हैं। ये सब परमानेंट प्लांट है और ये पूरा गर्मियों तक फ्लावरिंग करता है। ये इसकी हाइब्रिड वाली वैरायटी है फ्रेंड। और ये देखिए रेड कलर में है, रेड कलर में फ्लावरिंग चालू कर दिया है। तो ये जो प्लांट है ना ये बहुत आसानी से जो है ना कटिंग के थ्रू लग जाता है, बहुत सुंदर प्लांट है। और नर्सरीज़ में आपको जो है ना ये फिफ्टी सिक्सटी रुपीज़ में लग जाएगा। अगर आप छोटी सैपलिंग लेके आएंगे तो टेन रुपीज़ में मिल जाएगा। और ये भी ना आपके गर्मियों तक साथ निभाता है, तो अभी फ्लावरिंग करेगा और गर्मियों तक ना मई जून तक मेरे गार्डन में रहता है। और इसको आप छाया में रख देंगे तो और अच्छे से चलेगा। और इसी की ये देसी वाली वैरायटी है, ये देखिए, तो ये देसी वाली वैरायटी भी बहुत आसानी से कटिंग से लग जाएगी। आप इतनी छोटी सी जो है ना इसकी कटिंग ले लीजिए, इस तरीके से आप इसकी जो है ना इतनी छोटी सी कटिंग ले लीजिए और आप इसको किसी भी मिट्टी में इस तरीके से दबा दीजिए। और इसमें ज़्यादा आपको ताम झाम करने की ज़रूरत नहीं है। इस तरीके से आप किसी भी मिट्टी में दबा देंगे ना तो बहुत आसानी से ये खिलने वाला लगता है, बहुत आसानी से ये कटिंग के थ्रू लग जाता है और पूरे गर्मियों भर ना आपका साथ निभाता है। ये सीड के थ्रू नहीं लगता है, ये लगता है अपने कटिंग के थ्रू।
तो ये देखिए, ये मैंने छोटी छोटी जो है ना सैपलिंग जो है ना कटिंग के थ्रू ही बनाई थी रेड वाली। और ये देखिए कितनी अच्छी ताज़ा है। तो ये भी जो है ना गर्मियों तक आपका साथ निभाता है और अभी nursery से आपको ऐसे ही पौधे लाना चाहिए जो आपको ना गर्मियों तक साथ निभाए। तो फ्रेंड्स ये हो गया आपका कैलेंचो प्लांट हो गया जो गर्मियों तक आपका साथ निभाएगा, हाइब्रिड कैलेंचो और देसी kalanchoe. Friend third plant, friend next plant है petunia. petunia आप अभी लेके आ जाएंगे ना सैपलिंग से, जैसे कि ये मैं सैपलिंग से ला के लगाई थी तो अभी देखिए अच्छे अच्छे। अब इसको छोटे छोटे इस तरीके से ग्रो बैग में भी आप लगा सकते हैं या फिर गमले में भी लगा सकते हैं। इसको भी प्रॉपर धूप मिलता रहे और इसकी सॉइल बस जो है ना मॉइस्ट रहे। तो ये पूरा ना गर्मियों में जून तक बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग करता है फ्रेंड्स। तो petunia आप ज़रूर लेके आए, बहुत सुंदर सुंदर कलर्स में मिल जाता है। और अभी आप nursery में जाएंगे तो ट्वेंटी थर्टी के बीच में डिपेंड करता है आपकी नर्सरीज़ जो है ना। और ये अभी ठंडियों में चालू होगा और ये गर्मियों तक जो है ना इसकी आप पिंचिंग करते रहें या फिर डेड हेडिंग करते रहेंगे, छोटे छोटे जो स्टेप्स करते रहेंगे, जैसे कि आप डेड फूल्स निकाल देंगे या फिर जो जो स्टेम जो है ना सूख जाती है उसको आप निकाल देंगे ना, तो बहुत आसानी से जो है ना ये फ्लावरिंग करने वाला पूरा गर्मियों भर आपके घर में फूलों की ये कमी नहीं देगा। और इसको आप बहुत आसानी से हैंगिंग प्लांट्स में भी लगा सकते हैं। और ये देखिए सैपलिंग से मैंने लगाई हुई थी, छोटे छोटे वेस्ट में लगाई थी और इसके लिए आपको महंगे महंगे गमलों की ज़रूरत नहीं है। और ये बहुत आसानी से ना मई जून तक चलते रहेगा। अगर आपने इसको बचा के रख लिया, ज़्यादा गर्मी और जब एक्सट्रीम गर्मी आ जाती है तो नेक्स्ट ईयर भी निकल जाता है। और इसी में ना छोटे छोटे सीड पॉट्स बनते हैं जिससे कि सीड्स निकलते हैं और ये सीड से आप नया प्लांट तैयार कर सकते हैं। फ्रेंड नेक्स्ट प्लांट है वो है सनफ्लावर। तो सनफ्लावर देखिए मैंने लगा लिया है, ये सीड के थ्रू मेरा प्लांट तैयार हो रहा है। और अभी जो है ना ये फ्लावरिंग करना लास्ट ईयर तो पूरा ठंडियों में मैंने पहले ही लगा लिया था, तो पूरा ठंडियों में फ्लावरिंग किया था। और अब जो है ना थोड़ा इस साल मैं लेट हूँ। तो ये देखिए ये सनफ्लावर की मैंने जो है ना यहाँ पर एक दो और यहाँ पर तीन लगाई है और बहुत जगह मेरे सनफ्लावर उग गए हैं सीड के थ्रू। बट छोटे छोटे मैं उसको साइड कर दे रही हूँ ना, छोटे छोटे सैपलिंग्स को मैं साइड कर रही हूँ तो वो सर्वाइव नहीं कर पा रहे हैं। तो बेटर रहेगा कि आप जो है ना आपकी सैपलिंग थोड़ी बड़ी हो जाए ना तब जो है ना आप इसको थ्रू है ना रिपोर्टिंग करें। तो ये देखिए ये जो है ना ये पूरी गर्मियों में आपके गार्डन को ना फूलों से भरने वाला है। आप इसको January में लगा लीजिए, सीड के थ्रू लगाइए या फिर आप nursery से सैपलिंग ला के लगाइए, बहुत आसानी से फ्रेंड्स ये चलने वाला है सनफ्लावर्स। नेक्स्ट प्लांट है फ्रेंड्स ये है क्रिसेंथी जीनिया। जीनिया जो है ना ये बहुत ही सुंदर जो है ना flowering plant है, मेरा फेवरेट जीनिया है। जीनिया इसलिए मेरा फेवरेट है फ्रेंड्स क्योंकि ये ना सालों भर फ्लावरिंग करता है। और देखिए जी इसको सीड के थ्रू मैं कितना प्रोपिगेट करती रहती हूँ।
मेरे फूल खिलते हैं, उनको मैं ना डस्टबिन में ना डाल के जो है ना इधर उधर जो है ना ना डाल के मैं उसको सीधे से जो है ना अपने मिट्टी में डाल देती हूँ और उससे जो है ना इस तरीके छोटी छोटी सैपलिंग्स तैयार होती रहती है। फ्रेंड्स तो देखिए जीनिया जो है ना बहुत सुंदर फ्लावरिंग प्लांट है और ये आपके गार्डन में एक बार आ जाएगा ना तो इतने सुंदर सुंदर कलर्स में आपके घर में जो है ना ये फ्लावरिंग करते रहता है। और ये देखिए इस तरीके से ना जीनिया के जो फूल जब सूख जाते हैं तो इसमें सीड बन जाते हैं। अब इन सीड को आप ना कहीं भी मिट्टी में लगा दीजिए तो जो है ना बहुत आसानी से आपके जो है ना पौधे तैयार हो जाते हैं। तो फ्रेंड्स मैं आपको दिखाती हूँ, मैंने बहुत सारे पौधे तैयार करे हुए हैं। फ्रेंड्स इस तरीके से देखिए बहुत सारे मैंने पौधे तैयार किए हुए हैं। अब ये थोड़े बड़े हो जाएंगे, मेरे पास अभी पॉट्स की कमी है, पॉट्स की कमी है तो मैं इनको बोरो वोरो में लगा दूँगी। और देखिए इधर जो है ना छोटे छोटे सनफ्लावर के भी सीड्स उग रहे हैं, तो इसी में मैं जीनिया और सनफ्लावर जो है ना लगा दे रही हूँ। और ये जो फूल हैं ये गर्मियों में आपकी सबसे बेस्ट फ्लावरिंग करते हैं, साल भर तो फ्लावरिंग करते हैं बट गर्मियों में फ्रेंड्स ये आपकी बहुत ही ज़्यादा फ्लावरिंग करते हैं। देखिए फ्रेंड्स ये जो है ना सेवंती मैंने थोड़ा लेट लगाया था तो थोड़ा फूल भी देख लेते हैं हम। और ये सेवंती मैंने थोड़ा लेट लगाया था तो देखिए अब जाके इनकी फ्लावरिंग होगी। सारे फूल जो है ना अब तो वैसे स्पेंड हो रहे हैं खिल के, बट जो आपने लेट में लगाई थी ना सेवंती वो जाके अब जाके कितनी सुंदर जो है ना क्या बोलते हैं फ्लावरिंग अब करने लग गई हैं। और ये देखिए ये ऐसे फूल थे जिनको कि मेरे पास लगाने के लिए गमला नहीं था, तो उनको मैंने इस तरीके से आटा के ग्रो बैग बना के लगा दिया था, तो उनमें भी बहुत अच्छी फ्लावरिंग कर रहे हैं। तो अभी आप लेट में क्रिसैंथेमम लगाएंगे तो ये भी आपका ना मेरा तो जून तक खिलते रहता है। और देखिए थोड़ा बदली के कारण मैंने वीडियो डाला है कि इसको आप कैसे मिली बग्स को भगा सकते हैं। इसमें जो है ना ब्लैक जो है ना मिली बग्स का अटैक हो गया है और ये एक कॉमन सा प्रॉब्लम है जो कि अभी जो है ना जब बदरी छा जाता है मौसम में तो ये कॉमन सा प्रॉब्लम है, ये होता है। और friend next plant friend next plant जो कि आपका मई जून पूरी गर्मियों तक तो फ्लावरिंग करेगा वो है एनुअल क्रिसैंथेमम, जो कि मैंने सीड के थ्रू लगा दिया था। सीड अभी भी आप लगा सकते हैं, सीड अभी भी आप लगा सकते हैं, बट ये जो है ना इसकी आप nursery से आप पौध लेके आ जाएंगे तो बहुत बेस्ट रहेगा, क्योंकि जो है ना अब इसकी फ्लावरिंग करने का समय, इसका जो बेस्ट टाइम होता है फ्लावरिंग करने का वो सरस्वती पूजा के माने फरवरी तक रहता है, फरवरी मार्च तक रहता है। तो अभी आप सीड के थ्रू लगाएंगे तो आपको ऑनलाइन मंगाना पड़ेगा, फिर वेट करना पड़ेगा। इससे बेस्ट रहेगा कि आप nursery से ना इस तरीके से छोटी छोटी सैपलिंग लेके आएँ और उनको आप लगा दीजिए। तो देखिए एनुअल क्रिसैंथेमम एक बहुत सुंदर फ्लावर है और एक बार आपके गार्डन में आ जाएगा तो आप सीड के थ्रू जो है ना इसको बहुत ही आसानी से इसको आप ना लगा सकते हैं और बहुत सुंदर फ्लावरिंग करता है। एक बार आपके गार्डन में आ गया तो फिर आप इसको सीड के थ्रू जो है ना इसको आप बार बार प्रोपगेट करते रहेंगे, तो इसमें कोई टेंशन करने की बात नहीं है, बहुत आसानी से आप ये लगा सकते हैं।
और ये देखिए, ये भी जो सेवंती है, ये मैंने लेट जो है ना लगाई थी और लेट लगाने के बाद देखिए अब ये लेट फ्लावरिंग कर रही हैं। तो इस तरीके से ना आप step by step, period by period जो है ना आप इस तरीके से आप पौधे लगा सकते हैं। फ्रेंड, नेक्स्ट प्लांट जो कि गर्मियों में बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग करेगा, अभी आप लगा लेंगे तो वो है विंका, जिसे सदाबहार बोलते हैं। इसकी बहुत सारी वैरायटी आती है, जैसे कि देसी वैरायटी आती है या फिर ये हाइब्रिड वाली वैरायटी आती है। तो ये भी nursery में आपको ना बहुत अच्छे अच्छे दामों पे ना देसी और हाइब्रिड वैरायटीज़ मिलती रहेंगी। तो इसको भी आप ना कटिंग के थ्रू भी लगा सकते हैं या फिर जो है ना आप इसको सीड के थ्रू भी लगा सकते हैं। इसके सीड पॉट इसमें बनते हैं, तो आपकी फ्रेंड्स के घर में अगर हो तो सीड पॉट आप ला के लगा सकते हैं। तो आप इसकी छोटी सी, इतनी छोटी सी आप जो है ना कटिंग इस तरीके से आप लेके आइए। और मैंने पहले भी बताया था, इसको बहुत आसानी से लगा सकते हैं आप। इस तरीके से इसमें ताम झाम करने की ज़रूरत नहीं है। आप इसको इस तरीके से गड्ढा करिए और इसमें ऐसे दबा दीजिए और इसको आप छाया में रख दीजिए। मैं तो छाया में नहीं रखती हूँ, मैंने आपको बताया मेरा ऐसे ही लग जाता है, मुझे ज़्यादा छाया में रखने की ज़रूरत नहीं रहती है। तो विंका भी बहुत आसानी से प्रोपोगेट होने वाला प्लांट है और ये जो है ना मई जून तक जो है ना जब जो बहुत आसानी से ये पूरी गर्मियों आपके गार्डन में जो है ना ये फ्लावरिंग करते रहता है फ्रेंड्स। और इसी में फ्रेंड्स नेक्स्ट प्लांट है। वैसे बहुत सारे ऐसे प्लांट flowering plants है जो कि अभी आप लगा लेंगे तो छोटे छोटे गमलों में वो पूरे मई जून तक फ्लावरिंग करते रहेंगे। उसी में फ्रेंड नेक्स्ट प्लांट है। फ्रेंड उसी में नेक्स्ट प्लांट है ये गेंदा के फ्लावर। गेंदा जो होता है ना वो सालों भर आपके गार्डन में ना यूँ ही फ्लावरिंग करते रहता है। इसको आप जब एक्सट्रीम गर्मियाँ आ जाए तो इसको आप थोड़ा ठंड में रख दीजिए। ठंड में रख दीजिए मतलब कि उसको आप थोड़े छाए में रख दीजिए तो बहुत आसानी से जो है ना आपके जो है ना गेंदे। और ये देखिए ये जो है ना ये सारे मैंने गेंदे लगाए हैं जो कि अब फ्लावरिंग करना चालू करेगा। जैसे आपने लेट लगाया है तो ये अपने टाइम पे खिलेंगे, ये लेट फ्लावरिंग करना चालू करेगा और बहुत ही आसानी से इसको कटिंग और सीड के थ्रू आप प्रोपगेट कर सकते हैं। इसमें ये हाइब्रिड वाली वैरायटी है या फिर अगर आप चाहें तो इस तरीके से है ना चांदनी वाली वैरायटी आप लगा सकते हैं। चांदनी वाली वैरायटी तो साल भर मेरे गार्डन में रहता है, पूजा पाठ के लिए सबसे बेस्ट फ्लावर है ये। तो ये भी अपने सीड के थ्रू जो है ना एक बार लगा लेंगे तो बहुत ही आसानी से जो है ना फ्लावरिंग करते रहता है फ्रेंड्स। और ये सारे फ्रेंड्स जो है ना फूल जो है ना ये सस्ते फूल हैं जो कि एक बार आप nursery से लेके आ जाएंगे तो आपको बार बार nursery जाने की ज़रूरत नहीं है, आपके घर में ऑलरेडी जो है ना ये फूल जो है ना बन के तैयार होते रहते हैं। तो फ्रेंड्स इस देखिए इस तरीके से जीनिया जो है ना मैं लगाती ही रहती हूँ, तो मेरे पास जीनिया के ना बहुत सारे पौधे जो है ना वो तैयार होते रहते हैं फ्रेंड्स। उसी में नेक्स्ट प्लांट है।
फ्रेंड उसी में नेक्स्ट प्लांट है कॉस्मोस। कॉस्मोस भी अपने सीड के थ्रू बहुत आसानी से लगता है, पूरी गर्मियों भर ये चलता है और फूल झड़ जाने के बाद ये जो है ना, ये जो देखिए ये फूल झड़ गया ना, तो इसमें ना इस सीड पॉट बनती है। जब ये ब्लैक हो जाए, मैच्योर हो जाए सीड पॉट, तो आप इसको ना बहुत आसानी से लगा सकते हैं। और ये देखिए ये पूरी जो है ना साल भर मेरे गार्डन में खिला रहता है। और अब देखिए मैंने इसके सीड जो थे ना मोगरा की कटिंग में लगा दी थी, तो बहुत ही आसानी से जो है ना मोगरा की कटिंग में इसके छोटे छोटे पौधे अब जो है ना ये तैयार हो गए हैं। कल देखिए इस इन सारे पौधों को ना dahlia में मेरे उग गए थे, तो उनको मैंने निकाल के यहाँ पर लगाया और इसमें छोटी सी पिंचिंग कर दी ताकि जो है ना ये और घना हो जाए। तो कॉस्मोस जो फ्लावर ऐसा है कि बहुत ही आसानी से ना सस्ता फ्लावर है, छोटे गमलों में भी लग जाता है और ये पूरी गर्मियों भर आपका साथ निभाता है। तो आप इसको भी अभी ला के बेस्ट टाइम है, आप इसको जो है ना कॉस्मोस को लगा सकते हैं। फ्रेंड नेक्स्ट प्लांट जो कि बहुत आसानी से जो है ना सुंदर फ्लावरिंग करता है, आ, वो है जो पूरी गर्मियों भर फ्लावरिंग करता है, आ, वो है आपका जो है क्या बोलते हैं कॉक्सकॉम है फ्रेंड्स। कॉक्सकॉम जो है ना ये बहुत आसानी से सीड के थ्रू लग जाता है और इनको आप छोटे छोटे पॉट्स में इस तरीके से लगा सकते हैं। ये मैं लगाती नहीं हूँ, मेरे घर में ऑलरेडी ये निकल जाते हैं तो मैं इनको निकालती नहीं हूँ, एक दो बचा के रखती हूँ। और ये ना पूरी गर्मियाँ आपके यहाँ बहुत अच्छा फ्लावरिंग करता है और अभी ये फ्लावरिंग करना चालू करेगा ना तो ये पूरी ना बरसात तक यूँ ही ऐसे ही बना रहेगा। तो कॉक्सकॉम आप ज़रूर ला के लगाइए। तो फ्रेंड्स I hope आज की जो वीडियो है वो आपको अच्छी लगेगी। और ये जो ये जितने भी फ्लावर्स है बहुत सस्ते फ्लावर पड़ते हैं हमको, क्योंकि एक बार आप गार्डन में लेके आइए और फिर आप इनके सूट के थ्रू बहुत सारी आपको बार बार nursery जाने की और ख़र्चे करने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि आप एक तीस रुपये का भी प्लांट खरीदेंगे तो आप तीन प्लांट खरीदेंगे ना, चार प्लांट खरीदेंगे तो आपका सौ रुपये हो जाएगा। और तीन प्लांट में जो है ना गार्डनर का कभी कुछ काम नहीं होता है। तो फ्रेंड्स ये जो देखिए इस तरीके से आप मेरे हिसाब से आप गार्डनिंग करेंगे तो आपकी गार्डनिंग सस्ती होगी। तो फ्रेंड्स मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। I hope आज की वीडियो आपको अच्छी लगे, बजट फ्रेंडली लगे और बजट फ्रेंडली लगी होगी तो आप इसको मेरी वीडियो को शेयर करिए और चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करिए। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक थैंक यू, बाय.